मैम जो आप फोर फोर मंथ्स की न्यू ईयर की रीडिंग्स करते थे ना, वो बहुत एक्यूरेट होती थी। मैम हम कितना ईगरली उसका वेट कर रहे थे। मैम इस बार आपने फोर फोर मंथ्स के हिसाब से न्यू ईयर की प्रेडिक्शंस क्यों नहीं करी? एक्चुअली देखिए, मैं कनाडा से इंडिया ट्रैवल कर रही थी और स्टार्टिंग में एडजस्टमेंट में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो जैसे मैंने प्लान किया था वैसे चीज़ें इस बार ही नहीं हो पाई। खैर अभी भी नया साल गया नहीं है, बिल्कुल अभी शुरू हुआ है और आपकी खास रिक्वेस्ट पे आपके लिए फोर फोर मंथ्स की न्यू ईयर की रीडिंग्स हैं। और इस बारी मैं फोर फोर मंथ्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस बना रही हूँ, यानी कि इस वीडियो में सिर्फ overview of 2022 and first four months की रीडिंग होगी और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो मैं अपलोड करूँगी जिसमें सेकंड फोर मंथ्स 2023 के रहेंगे एंड थर्ड वीडियो में लास्ट पार्ट ऑफ 2023 के फोर मंथ्स रहेंगे। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए 2023 की फर्स्ट फोर मंथ्स की रीडिंग, जिसमें कि ओवरव्यू ऑफ 2022 भी है। तो चलिए Aries आपकी रीडिंग शुरू करते हैं और इससे पहले कि मैं 2023 की रीडिंग शुरू करूं, एक नज़र 2022 को देख लेते हैं। और देखिए यहाँ पे मैं मेजर इवेंट्स या फिर मेजरली 2022 के बारे में बात नहीं करूँगी क्योंकि ये खास 2023 की रीडिंग है। हम सिर्फ और सिर्फ बहुत एक शॉर्ट ग्लिम्स 2022 की देखेंगे। तो देखिए 2022 को अगर हम देखें तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं rebirth and six of pentacles. और रीबर्थ का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि 2022 की स्टार्टिंग में या फिर 2022 में ही काफ़ी सारे Aries के लिए कोई चीज़ एंड हुई और एक नई बिगनिंग हुई। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये एंडिंग बिगनिंग सब Aries के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई जगह से रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग रही, कुछ के लिए किसी रिलेशनशिप से रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग रही, कुछ के लिए देखिए आपका कोई थॉट प्रोसेस बिलीफ सिस्टम भी रह सकता है जिससे रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग रही। और जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, फिर से कहूँगी सब Aries के लिए डिफ़र करेगा। ये जनरल रीडिंग है तो पॉसिबल ही नहीं है कि हर Aries की सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस से रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग मैं आपको बताऊँ। और देखिए इसी एंडिंग बिगनिंग की वजह से या फिर अदरवाइज भी सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि गिविंग एंड रिसीविंग भी जो भी लोग आपके आसपास हैं या फिर कोई खास इंसान के साथ रहा, अगेन ये भी सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं Aries आपने फाइनेंशियल, मेंटल, इमोशनल सपोर्ट या हेल्प किसी को दिया। कुछ Aries के लिए हो सकता है कि कोई इंसान बहुत टाइम से आपसे ये you know financial या फिर मेंटल या फिर इमोशनल हेल्प सपोर्ट मांग रहा था और आप नहीं दे रहे थे, और यही एक एंडिंग आप लोगों के बीच में थी जो कि 2022 में शुरू हुई। और फिर से देखिए कुछ Aries के लिए ये भी हो सकता है कि you know आपने किसी से financial, mental, emotional help support लिया, लेकिन ज़्यादा मुझे दिख रहा है Aries की आपने you know किसी भी तरीके का हेल्प सपोर्ट किसी को दिया। और कुछ Aries के लिए ये भी हो सकता है कि कोई कर्जा था, यहाँ पे देखिए कर्जा भी पैसों से रिलेटेड हो सकता है, या फिर कभी-कभी कोई इंसान हमारे साथ बहुत ज़्यादा करता है इमोशनल लेवल पे, मेंटल लेवल पे, तो वो भी एक कर्जा हमारे ऊपर हो जाता है। तो कुछ Aries के लिए इस तरीके का भी कर्जा आपने चुकता किया। और देखिए ये भी एक एंडिंग बिगनिंग हो सकता है कि 2022 की स्टार्टिंग या 2022 में रही। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे शेयरिंग का कार्ड कहता है कि काफ़ी शेयरिंग, केयरिंग इन ऑल रही। और कहीं देखिए आपने सोशलाइज किया जितना आप कर सकते थे या फिर आप लोगों से मिले, लेकिन इसके बावजूद भी फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं 100% आप चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व हुए, 100% आपने चीज़ों में नहीं पार्टिसिपेट किया। क्योंकि देखिए शेयरिंग में एक फ़ीमेल है, तो कुछ Aries के लिए हो सकता है कि किसी फीमेल की तरफ से काफ़ी एक शेयरिंग केयरिंग मिड ऑफ 2022 में रही या फिर 2022 ओवरऑल में ही रही, लेकिन कहीं Aries आपने टोटली उस चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं किया, टोटली आपने you know उस चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करा। और कहीं देखिए अगेन मिड ऑफ 2022 कहीं बहुत एक्टिवली कुछ नहीं आपने किया, या फिर मैं कहूँगी बहुत कुछ नहीं हुआ आपकी लाइफ में। वो पर्सनल फ्रंट हो सकता है, प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, या फिर से मैं कहूँगी Aries आपने किसी लेवल पे विड्रॉ किया, इसके बावजूद कि कोई ख़ास इंसान था या फिर लोग थे जो आपसे शेयर कर रहे थे, आपकी केयर कर रहे थे। और कहीं हो सकता है किसी फीमेल की तरफ से कोई एक गिफ्ट भी कुछ Aries को मिला या फिर उन्होंने कुछ आपको दिया। और कुछ Aries के लिए भी हो सकता है कि आपने किसी को कुछ शेयर किया या फिर कुछ दिया। एंड देखिए एंड ऑफ 2022 के लिए यहाँ पे five of swords reverse and healing के कार्ड्स कहते हैं कि आपको ऐसे लगा होगा कि भाई चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं, किसी तरीके से किसी लेवल पे एक इनजस्टिस, एक अनफेयर एनर्जीज आपने महसूस करी। अगेन ये भी सब Aries के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस थे जिन्होंने आपको उतना सपोर्ट नहीं किया, या फिर जिनकी वजह से आपको लगा कि भाई ये आप डिज़र्व नहीं करते थे, ये आपके साथ फेयर नहीं हो रहा है। कुछ के लिए कोई ख़ास इंसान हो सकता है Aries जिसकी तरफ से एक किसी तरीके की अगेन अनफेयर एनर्जीज या इनजस्टिस आपने महसूस किया। और कुछ के लिए देखिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप चाह रहे थे, किसी चीज़ के लिए आप एफर्ट कर रहे थे, उसमें आपको विक्ट्री नहीं मिली, उसमें कहीं एक अपनी हार, एक अपनी डिफीट आपने महसूस करी। लेकिन जो भी सरफेस लेवल के लिए हुआ, कहीं डीपर लेवल के लिए हीलिंग का कार्ड कहता है Aries, आपने कहीं अपनी हीलिंग पे ज़्यादा फोकस किया, जो भी हुआ उसमें से आपने पॉजिटिव चीज़ों को लिया, पॉजिटिव तरीके से चीज़ों को डील करना चाहा और कहीं you know इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक हीलिंग भी साथ ही साथ अप, आपने अपनी करी या फिर एक हीलिंग भी रही, या मैं ऐसा कह सकती हूँ कि you know unfair circumstances थे, इनजस्टिस वाली सिचुएशन रही, लेकिन साथ ही साथ कोई लव्ड वन था जिसकी तरफ से एक इमोशनल सपोर्ट आपके लिए रहा। कुछ Aries के लिए हो सकता है कि इन्हीं अनफेयर इनजस्टिस वाले सर्कमस्टांसेस में भी आपने बेटर फील किया या फिर आपकी हीलिंग रही। तो ये था Aries आप लोगों के लिए 2022 का एक ओवरव्यू। एंड अब देखते हैं Aries की 2023 के first four months, that is जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल आप लोगों के लिए कैसे रहेंगे। तो देखिए फर्स्ट फोर मंथ्स के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं celebration and two of swords reverse. और देखिए सेलिब्रेशन का कार्ड लिटरली कहता है कि कुछ लोगों के लिए कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर, कोई रीयूनियन इन फोर मंथ्स में रह सकता है। कुछ Aries के घर में रह सकता है, कुछ Aries के लिए हो सकता है कि किसी फैमिली मेम्बर की लाइफ में है जिसमें आप इन्वॉल्व कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कुछ Aries के लिए देखिए फ्रेंड सर्कल में हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन है। और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि सिंपली आप ज़्यादा सोशलाइज करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस से ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं। और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस आसपास हैं और कहीं देखिए पीछे किसी चीज़ को लेकर अगर आप स्टक महसूस कर रहे थे, जहाँ पे एक इनडिसाइसिवनेस थी, इन एक्शन वाली एनर्जीज थी, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि आप क्या करें, तो कहीं स्टार्टिंग ऑफ 2023 में इन्हीं एनर्जी से भी आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर निकल रहे हैं। और देखिए 2022 के एंड में हमने देखा भी था Aries कि आप किसी लेवल पे किसी तरीके का एक अनफेयर एनर्जीज या इनजस्टिस महसूस कर रहे हैं। तो कुछ Aries के लिए लिटरली you know यही एक चीज़ हो सकती है जिसमें से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर जिसको लेकर कुछ चीज़ों को आप अवॉइड कर रहे थे, कुछ चीज़ों को आप इग्नोर कर रहे थे, देख के अगेन मैं कहूँगी अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे। और फिर से देखिए कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस लेने की ज़रूरत थी जो कि आप नहीं ले रहे थे। और कहीं देखिए उन्हीं एनर्जीज़ में से या फिर अदरवाइज़ भी जिस भी चीज़ को लेकर आप स्टक अपनी लाइफ में महसूस कर रहे थे या कर रहे हैं 2023 की स्टार्टिंग में, उससे ही आप बाहर निकल रहे हैं। और कहीं देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि इसीलिए शायद आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं या फिर अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं। और कुछ के लिए देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया लिटरली किसी तरीके का सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन भी इन फोर मंथ्स में रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं देखिए mid of these four months या फिर इन फोर मंथ्स में भी, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि आप किसी स्टक एनर्जीज में से बाहर निकलना चाह रहे हैं या निकल रहे हैं। और यहाँ पे एम्प्रेस एंड टर्निंग इन के कार्ड कहते हैं कि चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत असर्टिवली, बहुत कॉन्फिडेंटली जो भी आप चाहते हैं उसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। बहुत मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए बहुत एक एक्टिव एनर्जीज दिख रही हैं, आप हर चीज़ में इन्वॉल्व हो रहे हैं, पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए टर्निंग इन का कार्ड कहता है कि कहीं you know कोई एक पार्ट है जिसको आप विड्रॉ भी कर रहे हैं। तो देखिए दोनों कार्ड्स को कंबाइन करूं तो मिक्स सी एनर्जीज कहीं इन फोर मंथ्स में या फिर mid of these four months के लिए रहती हुई दिख रही हैं, जहां पे सरफेस लेवल के लिए अगेन आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, जो भी रिक्वायर्ड है वो करते हुए दिख रहे हैं। और थोड़ा सा हो सकता है कुछ Aries एक एग्रेसिव एनर्जीज में भी रहें, लेकिन डीपर लेवल के लिए आप you know चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए आप कहीं you know मन ही मन या फिर अंदर से किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, एक बैक सीट ले रहे हैं। और देखिए कितनी बारी Aries ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं सोसाइटी की वजह से, फैमिली की वजह से हमें कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं या हम करते हैं, लेकिन अंदर से हमारा मन नहीं होता है। कुछ Aries के लिए ये एक एनर्जीज रह सकती हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन देखिए सरफेस लेवल के लिए आप बहुत एक्टिव एनर्जीज में हैं, लेकिन मन ही मन एक पैसिव एनर्जीज हैं, या फिर देखिए आप इमोशनली मन ही मन किसी चीज़ को लेकर लो फील कर रहे हैं, कहीं इमोशनली बहुत ज़्यादा अटैच किसी चीज़ से नहीं होना चाह रहे हैं, कहीं you know एक मेडिटेशन भी हो सकता है कुछ Aries करना चाह रहे हो इस टाइम पीरियड में या कर रहे हो। और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि फादर का एक you know active role आपकी लाइफ में इन फोर मंथ्स में रह रहा है और कहीं इससे भी किसी लेवल पे आप Aries विड्रॉ करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। जो भी हो देखिए इन फोर मंथ्स में या इन फोर मंथ्स के एंड में rebirth and ace of wands के कार्ड कहते हैं कि कोई एंडिंग बिगनिंग रह रही है। देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करते हैं। रीबर्थ का कार्ड फिर से चीज़ों के शुरू होने की बात करता है और एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड तो बिगनिंग की बात करता ही करता है। तो थोड़ा सा मैं अपने आप को करेक्ट करूंगी, एंडिंग बिगनिंग के बजाय ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर एक नई शुरुआत होती हुई दिख रही है। यहाँ पे कुछ Aries के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ से आप डिस्कनेक्ट अपने आप को कर रहे हैं, किसी चीज़ से आप अपने आप को कट ऑफ कर रहे हैं और कहीं देखिए जो भी बिगनिंग है वो एक ग्रोथ, वो एक एक्साइटमेंट, वो एक एंथुजियाज्म, वो एक हाई एनर्जी लेवल्स आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही है। और जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि किसी चीज़ से डिस्कनेक्ट कर रहे हैं, ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली अपने नेगेटिव थॉट से आप डिस्कनेक्ट करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कोई इंसान है, ये इंसान भी सब Aries के लिए डिफ़र करेगा, उससे डिस्कनेक्ट करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए देखिए बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, सब Aries के लिए डिफ़र करेगा। यहाँ पर कार्ड्स मुझे फिर से मैं कहूँगी यही कह रहे हैं कि किसी भी चीज़ से आप डिस्कनेक्ट कर रहे हैं, और यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि जिस इंसान से या जगह से आप डिस्कनेक्ट कर रहे हैं उनसे आपका रिलेशन ख़त्म हो रहा है। No, I am not saying this, but हाँ हो सकता है कि किसी भी तरीके की डिपेंडेंसी अगर थी उस इंसान पे, जगह पे या फिर थॉट प्रोसेस पे, वो डिपेंडेंसी ख़त्म होती हुई दिख रही है। कहीं इंडिपेंडेंट तरीके से आप चीज़ों को कर रहे हैं और फिर से देखिए एक ग्रोथ, प्रोग्रेस, एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म आती हुई दिख रही है। तो ये था आप लोगों के लिए फर्स्ट फोर मंथ्स की रीडिंग। एंड अब गाइडेंस का कार्ड देख लेते हैं। तो गाइडेंस से आप लोगों के लिए है फुल मून इन एक्वेरियस, और ये कार्ड कहता है show the world the real you. तो जो भी देखिए आपके मन में है, जो भी आपका रियल सेल्फ है, उसको आप ना हाइड करें, उसको आप ना छुपाएं। देखिए ये कार्ड भी सब Aries के लिए डिफरेंट you know life के एरिया के लिए मैसेज दे रहा होगा, लेकिन ओवरऑल देखिए कुछ Aries के लिए हो सकता है कि अगर आप कोई टैलेंट किसी से छुपा रहे हैं, कोई आपके अंदर हुनर है उसको आप नहीं एक्सप्लोर कर रहे हैं, उसको आप नहीं खुल के लोगों को दिखा रहे हैं, तो आप ज़रूर दिखाएं। कुछ Aries के लिए हो सकता है कि कोई बात है जिसको आप नहीं अपने किसी लव्ड वन के साथ शेयर कर रहे हैं। कुछ Aries के लिए आपकी कोई फीलिंग, आपकी कोई इमोशन हो सकती है, कोई चीज़ हो सकती है जो अगेन आप नहीं दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि जो भी रियलिटी में आप महसूस कर रहे हैं या फिर जो भी रियल आप हैं उसको आप खुल के बिंदास होके सबको दिखाएं। तो ये रहा Aries आप लोगों के लिए अगेन फर्स्ट फोर मंथ्स की रीडिंग, और नेक्स्ट फोर मंथ्स मैं बहुत जल्दी अपलोड करूँगी, सो स्टे ट्यून्ड।